तो भाई एक मिनट के अंदर 30 Instagram पोस्ट, यानी कि एक मिनट के अंदर आप 30 दिनों का आपका कंटेंट बना रहे हो। मान लो आप एक पोस्ट रोज भी कर रहे हो ना, तो आपका ये काम बहुत ही आसान कर देने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए चलते हैं हमारे स्क्रीन पे। लेकिन उससे पहले देखो, आजकल है ना एआई के ज़माने में आपको सब कुछ ऑटोमेट करके रखना ज़रूरी है, बिकॉज आप हर एक पोस्ट के लिए टाइम वेस्ट नहीं कर सकते हो आज के फास्ट ज़माने में, तो बिल्कुल भी नहीं। तो आ, मैं आपको आज का जो तरीका है ना वो पूरी तरीके से देने वाला हूँ कि आपको आपके जो पोस्ट्स है ना वो ऑटोमेट कैसे करने हैं, कैसे एक मिनट के अंदर आप 30 Instagram posts बना सकते हो। एंड चलिए चलते हैं हमारे स्क्रीन पे। तो गाइज अभी हम लोग आ गए हमारे स्क्रीन पे और हम लोग हैं चैट जीपीटी पे। अब सबसे पहले तो जॉनर आपको सेलेक्ट करना है, आपका जो भी जॉनर रहेगा। आप मान लो डेंटिस्ट हो, आपको डेंटिस्ट रिलेटेड पोस्ट चाहिए, आप एक फिटनेस ट्रेनर हो, आपको फिटनेस रिलेटेड पोस्ट चाहिए, आ, कुछ भी हो सकता है, आप आपके हिसाब से आपका जॉनर सेलेक्ट कर सकते हो और उसके हिसाब से आप पोस्ट देने के लिए प्रॉम्प्ट दे सकते हो। ठीक है, तो चलिए मैं इसमें मान लो मैं एक मोटिवेशन चैनल चलाता हूँ और मुझे उसके लिए थर्टी पोस्ट बनाने हैं। तो सबसे पहले तो मैं चैट जीपीटी को प्रॉम्प्ट दूंगा, write me thirty unique quotes for my Instagram page, Instagram page and write write all of them along with authors in a authors in a tabular form tabular form for better understanding. चलिए देखते हैं अब रिजल्ट्स क्या जनरेट कर रहा है चैट जीपीटी। ये देखिए, इसने मुझे 30 पोस्ट्स दे दिए हैं along with the author's name. ठीक है, अब ये जो चीज़ है ना ये बहुत सिंप्लीफाई कर देगा। अब आपको आपका मोटिवेशन का चैनल है तो ऑब्वियसली मोटिवेशन वाले कोट्स ही आने वाले हैं, बिकॉज आपने प्रॉम्प्ट डाला हुआ है, तो Instagram पोस्ट कोट्स दिए हुए, ठीक है, मोटिवेशन मैंने इसमें लिखा नहीं है बट कोट्स दिए हुए। तो चलिए लेट्स सी. सबसे पहले तो इन सब चीज़ों को आपको करना है कॉपी। ठीक है, अब आप जा सकते हो आपके एक्सेल शीट पे। अगर आपके पीसी में एक्सेल नहीं है तो आप डायरेक्टली जीमेल से शीट्स पे जा सकते हो। जीमेल पे एक्सेल शीट्स मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो कंटेंट है वो पेस्ट करना है। ठीक है, अब देखिए इसने दो ऐसे सेक्शंस बना दिए, rows and columns, A and B. A में आपके कोट्स है, बी में आपके ऑथर्स के नाम है। ठीक है, तो इन सबको आपको सिलेक्ट करना है। चलिए सबसे पहले अब इन सबको सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, डाउनलोड पे जाना है और यहाँ पे सीएसवी फाइल में सेव करना है, कॉमा सेपरेटेड फाइल्स। ठीक है, तो ये सीएसवी फाइल सेव हो गया है। ये देखिए, अब ये सीएसवी फाइल जो है ना ये मैं ले लेता हूँ डेस्कटॉप पे सबसे पहले तो इस सी एस वी फाइल को रीनेम करता हूँ कोट्स, ठीक है। और इस सी एस वी फाइल को मैं ले लेता हूँ अपने डेस्कटॉप पे थोड़ा सा बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। तो चलिए मिनिमाइज़ करते हैं। अब जाते हैं सबसे पहले हम लोग Canva पे, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरा Canva खुल गया है। अब Canva में जाने के बाद आपको यहाँ पे बहुत मल्टीपल ऑप्शंस मिलने वाले हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन जो आपको जाना है ना वो है सोशल मीडिया पोस्ट्स। अब आप Instagram पे पोस्ट करने वाले हो तो आप सोशल मीडिया पोस्ट में Instagram पे जा सकते हो। यहाँ पे आपको टाइप करना है कोट्स, ठीक है। तो ये देखिए लेफ्ट में जो है सारे कोट्स वाले पैरामीट्रिक्स आ गए, आप उस हिसाब से आपका कोट सिलेक्ट कर सकते हो। ये वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे है कोट, यहाँ पे है ऑथर का नाम। तो आपको अब क्या करना है, ये जो 30 के 30 पोस्ट है ना आपको ऑटोमेट करने हैं। ऑटोमेट कैसे करते हैं, तो ये देखिए यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में आपको ऐप्स में बल्क क्रिएट दिखता है, लेकिन अगर आप ऐप से बल्क क्रिएट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आ जाता है। तो मेरा ऑलरेडी आ गया है। अगर आपके यहाँ पे ऑप्शन नहीं है तो आप ऐप्स में जाके बल्क क्रिएट टाइप कर दो, आ जाएगा, ठीक है। तो बल्क क्रिएट पे मैं टैप करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे upload C S V and enter data manually है, तो अपलोड सी एस वी आपको करना है सबसे पहले, और यहाँ पे जाना है आपको डेस्कटॉप पे, और कोट्स वाला जो आपने सी एस वी सेव किया है ना वो आपको सिलेक्ट करना है। ये देखिए यहाँ पे आपके दो कॉलम्स थे, दो रोज थे, तो वो सब आ गया यहाँ पे बेसिकली। एंड यस, तो चलिए सबसे पहले अब इसे सिलेक्ट करना है, इस कोट को सिलेक्ट करना है। एंड इस कोट को सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले इसे आपको आपके हिसाब से मैनेज करना है, ठीक है। तो आपने मान लो ये इस तरीके से मैनेज कर लिया, आपको ये वाला फॉन्ट पसंद आ गया तो आपने इस फॉन्ट पे सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आपको करना है राइट क्लिक और कनेक्ट डेटा वाला ऑप्शन आता है। तो कनेक्ट डेटा वाले ऑप्शन पे जाके आपको ये दो कॉलम्स जो थे आपके उसमें से एक कॉलम दिखाएगा कोट्स वाला, तो आपको उस पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। और इसमें से आपको ये जो ब्रैकेट्स है ये डिलीट करने हैं। अब सेम चीज़ आपको इस चीज़ के लिए भी करना है, यहाँ पे जाना है कनेक्ट डेटा और आपके ऑथर्स का जो नाम है वो भी नीचे आ जाएगा, तो आपको ये करना है। एंड ये देखिए यहाँ से मैंने डिलीट कर दिया। अब ये देखिए ये हो गया मेरा कोड तैयार पूरी तरीके से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से कंटिन्यू वाला ऑप्शन करना है। जैसे आप कंटिन्यू करते हो ये देखो आगे आपके सारे 29 पोस्ट्स और ये वाला एक है, तो आप सिलेक्ट ऑल कर सकते हो इसे एंड जनरेट 29 पेजेस वाला ऑप्शन आएगा आपको। आप जनरेट 29 पेजेस करते हो, ये देखिए ये हो गए बल्क क्रिएट। कितने सिंपल तरीके से आपने आपके 30 दिनों के पोस्ट शेड्यूल कर दिए, ठीक है, 30 दिनों के पोस्ट्स बना लिए। अब ये देखिए ये सारे पोस्ट्स आपके आ गए और सबके ऑथर्स के नाम भी नीचे आ जाएंगे। Success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts, continue that counts, ठीक है। अब सबसे पहले तो ऑब्वियसली चैट जीपीटी आपको इतना गलत डेटा तो देगा नहीं, लेकिन फिर भी to be on a safer side आप uh, ये जो डेटा है यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके देख सकते हो कि ये एग्जैक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट किया, कन्फ्यूसियस एंड कन्फ्यूसियस, ठीक है। तो इसका मतलब डेटा हमारा राइट है, हम लोगों ने वेरीफाई भी कर लिया। अब यहाँ पे आपको जाना है शेयर वाले ऑप्शन पे और यहाँ से जाके डाउनलोड वाला जो ऑप्शन है ना वो प्रेस करना है। पीएनजी फाइल में आप डाउनलोड कर सकते हो। ऑल 29 पेजेस का ऑप्शन आ जाता है, डाउनलोड बटन प्रेस कर दो एंड देयर यू गो, हो गए आपके 30 पोस्ट तैयार। यानी कि आपने एक दिन में 30 पोस्ट का डेटा बना लिया है, एक मिनट के अंदर आपने 30 पोस्ट का डेटा बना लिया है। तो ये देखिए आपका ये डेटा तैयार है। इसमें से और भी ऑटोमेशन के टेक्निक्स है वो मैं आपको धीरे-धीरे आगे आने वाली वीडियोस में दिखा दूंगा। लेकिन ये देखिए स्क्रीन पे चलते हैं, ये हो गया हमारा बल्क कोट्स तैयार। लुक एट दिस, आप गए यहाँ पे, आपने ये कोट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। लुक एट दिस, आपके 30 पोस्ट एक मिनट के अंदर रेडी हो गए। और आप चाहिए वैसा इसे फॉर्मेट कर सकते हो, चाहिए आपके ब्रांड के कलर्स के हिसाब से कर सकते हो, आपका फोटो ऊपर लगा सकते हो, इन कोट्स को अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हो, जितने रोज जितने कॉलम्स है उसको आप राइट वे में कैलिब्रेट कर सकते हो। तो यस गाइज, ये था मेरा आज का सबसे बेस्ट वाला टिप। एंड आप मुझे बताइए आपको ये टिप कैसा लगा है। एंड और भी ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना भूलना मत। चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। लेकिन आपने, मैं अभी एनालिटिक्स में देख रहा हूँ तो बहुत सारे लोग है ना वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो भाई क्या प्रॉब्लम है, करो ना सब्सक्राइब। अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है, वीडियो देख रहे हो तो करो सब्सक्राइब। और अगर कंटेंट अच्छा नहीं लग रहा है तो मुझे कमेंट्स में लिख के बता दो कि भाई तेरा कंटेंट अच्छा नहीं लग रहा है, ये इंप्रूवमेंट कर दे, मैं इंप्रूवमेंट कर दूंगा। एंड यस, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके, आप लोगों को टिप्स दे के, और आप मुझे कमेंट्स में लिख के बता दीजिए कि आपको ये टिप कैसा लगा। एक जेन्युइन बताना, एकदम जेन्युइन फीडबैक दे देना, बिकॉज आगे आने वाले बहुत सारे वीडियोज़ में बहुत सारा इंप्रूवमेंट्स आपको देखने मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।